नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों यदि आप धान की फसल का उत्पादन कर रहे हैं तो किसान भाइयों यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। जी हाँ किसान भाइयों, आज की इस वीडियो हम हम एक ऐसे कीटनाशक के बारे में बात करेंगे जो आपकी धान की फसल पर जो चबाने वाले कीट होते हैं, यानी कि जो ईटिंग पेस्ट होते हैं, उनको काफ़ी प्रभावी तरीके से कीटनाशक नियंत्रित कर लेता है। जी हाँ किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं swal कंपनी की starban कीटनाशक की विशेषताओं के बारे में, जानेंगे इसके टेक्निकल के बारे में, क्या इसका मोड ऑफ एक्शन है, मुख्य रूप से कौन सी फसल पर हमें swal कंपनी इस कीटनाशक के छिड़काव को रिकमेंड करती है, जानेंगे कौन कौन से कीटों को यह नियंत्रित करता है, इसके साथ जानेंगे इसके डोज के बारे में। किसान भाइयों वीडियो एकदम छोटा होने वाला है, वीडियो एकदम आखिर तक ज़रूर देखें और सारी जानकारी हासिल करें। किसान भाइयों swal कंपनी का जो starban कीटनाशक है, इसमें जो हमें टेक्निकल देखने को मिलता है, उसमें हम जो टेक्निकल देखने को मिलता है किसान भाइयों वो है chloropyriphos, जो कि 10% g.r यानी कि ग्रेन्यूल्स फॉर्म में हमें देखने को मिलता है। किसान भाइयों यह एक नया टेक्निकल है जो कि काफ़ी इफेक्टिव हमारी धान की फसल के लिए माना जाता है। किसान भाइयों यह कॉन्टैक्ट एंड स्टमक पॉइजन के तरीके से अपना काम करता है। मुख्य रूप से हमें swal कंपनी इस कीटनाशक का छिड़काव धान की फसल पर करने को करती है, क्योंकि काफ़ी अच्छे रिजल्ट हमें धान की फसल पर starban कीटनाशक के छिड़काव के बाद देखने को मिलते हैं। बात कर लेते हैं कौन कौन से कीटों को यह धान की फसल पर नियंत्रित करता है, तो मुख्य रूप से यह स्टेम बोरर, लीफ रोलर, इसके साथ साथ गोल मिर्च जैसे कीटों को काफ़ी इफेक्टिव तरीके से, कहना चाहिए काफ़ी प्रभावी तरीके से starban कीटनाशक नियंत्रित कर लेता है। बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, तो किसान भाइयों इसका जो अनुमानित डोज है चार किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से आप इसका छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों अनुमानित डोज में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि दवाओं को उपयोग हमें फसलों की स्टेजेस के हिसाब से करना चाहिए, तो ध्यान में ज़रूर आपको ये रखना है जब भी आप दवा का परचेज़ कर रहे हैं तो दवा के बारे में जानकारी और डोज के बारे में कंसल्ट करना दुकानदार से ना भूलें। किसान भाइयों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही किसी जानकारी के साथ। धन्यवाद।